स्टोरी टाइम में आज आप सबका फिर से स्वागत है। आज हम बहुत ही एक प्रेरणादायक स्टोरी सुनने वाले हैं और इस स्टोरी का नाम है सबसे बड़ा पुण्य। हम सब पाप और पुण्य के बारे में जानते भी हैं, मानते भी हैं और कई बार बहुत कुछ हम करते रहते हैं। तो चलिए आज हम इस प्रेरणादायक स्टोरी से जानते हैं कि सबसे बड़ा पुण्य क्या। एक बार एक राजा बहुत बड़ा प्रजापालक था। हमेशा प्रजा के हित में प्रयत्नशील रहता था। वह इतना कर्मठ था कि अपना सुख, ऐशो आराम सब छोड़कर सारा समय जन कल्याण में ही लगा देता था। यहाँ तक कि जो मोक्ष का साधन है, अर्थात भगवत भजन, उसके लिए भी वह समय नहीं निकाल पाता था। एक सुबह राजा वन की तरफ भ्रमण करने के लिए जा रहा था कि उसे एक देव के दर्शन हुए। राजा ने देव को प्रणाम करते हुए उनका अभिनंदन किया और देव के हाथों में एक लंबी चौड़ी पुस्तक देखकर उसने पूछा, महाराज, आपके हाथ में ये क्या है? देव बोले, राजन, यह हमारा बही खाता है, जिसमें सभी भजन करने वालों के नाम है। राजा ने निराशा युक्त भाव से कहा, कृपया देखिए तो इस किताब में कहीं मेरा नाम भी है या नहीं। देव महाराज किताब का एक एक पन्ना उलटने पुलटने लगे, परंतु राजा का नाम कहीं भी नजर नहीं आया। राजा ने देव को चिंतित देखकर कहा, महाराज, आप चिंतित ना हो, आपके ढूंढने में कोई भी कमी नहीं है। वास्तव में ये मेरा दुर्भाग्य है कि मैं भजन कीर्तन के लिए समय नहीं निकाल पाता और इसीलिए मेरा नाम यहाँ नहीं है। उस दिन राजा के मन में आत्मग्लानि सी उत्पन्न हुई, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने इसे नज़रअंदाज कर दिया और पुनः परोपकार की भावना लिए दूसरों की सेवा करने में लग गए।
कुछ दिन बाद राजा फिर सुबह वन की तरफ टहलने के लिए निकले तो उन्हें वही देव महाराज के दर्शन हुए। इस बार भी उनके हाथ में एक पुस्तक थी। इस पुस्तक के रंग और आकार में बहुत भेद था और वह पहली वाली से काफ़ी छोटी भी थी। राजा ने फिर उन्हें प्रणाम करते हुए पूछा, महाराज, आज कौन सा बही खाता आपने हाथों में लिया हुआ है? देव ने कहा, राजन, आज के बही खाते में उन लोगों के नाम है जो ईश्वर को सबसे अधिक प्रिय है। राजा ने कहा, कितने भाग्यशाली होंगे वे लोग। निश्चित ही वे दिन रात भगत भगवत भजन में लीन रहते होंगे। क्या इस पुस्तक में कोई मेरे राज्य का भी नागरिक है? देव महाराज ने बही खाता खोला और ये क्या, पहले पन्ने पर पहला नाम राजा का ही था। राजा ने आश्चर्यचकित होकर पूछा, महाराज, मेरा नाम इसमें कैसे लिखा हुआ है? मैं तो मंदिर भी कभी कभार ही जाता हूँ। देव ने कहा, राजन, इसमें आश्चर्य की क्या बात है। जो लोग निष्काम होकर संसार की सेवा करते हैं, जो लोग संसार के उपकार में अपना जीवन अर्पण करते हैं, जो लोग मुक्ति का लोभ भी त्याग कर प्रभु के निर्बल संतानों की सेवा, गौ सेवा, गौरक्षण की सहायता में अपना योगदान करते हैं, उन त्यागी महापुरुषों का भजन स्वयं ईश्वर करता है। हे राजन, तू मत पछता कि तू पूजा पाठ नहीं करता। जीव सेवा, गौ सेवा, लोगों की सेवा कर तू असल में भगवान की ही पूजा करता है। परोपकार और निस्वार्थ लोक सेवा कब किसी भी उपासना से बढ़कर है। देव ने वेदों का उदाहरण देते हुए कहा कि कर्म करते हुए सौ वर्ष जीने की इच्छा करो तो कर्म बंधन में लिप्त हो जाओगे। राजन, भगवान दीन दयालु है, उन्हें खुश खुशामय नहीं बाकी बल्कि आचरण भाता है।
सच्ची भक्ति तो यही है कि परोपकार करो, गौ सेवा, साधु ब्राह्मणों, दीन दुखियों का हित साधन करो। अनाथ, विधवा, किसान व निधन आज अत्याचारों से सताए जाते हैं, इनकी यथाशक्ति सहायता और सेवा करो और यही परम भक्ति है। राजा को आज देख देव के माध्यम से बहुत बड़ा ज्ञान मिल चुका था और अब राजा भी समझ गया कि परोपकार से बड़ा कुछ भी नहीं और जो परोपकार करते हैं वही भगवान के सबसे प्रिय होते हैं। आज की इस कहानी से यही शिक्षा है मित्रों, जो व्यक्ति निस्वार्थ भाव से गौ सेवा, दीन दुखियों की सेवा करने के लिए आगे आते हैं, परमात्मा हर समय उनके कल्याण के लिए यत्न करता है। हमारे पूर्वजों ने भी कहा है कि दूसरों के लिए जीना, दूसरों की सेवा को ही पूजा समझकर कर्म करना, परोपकार के लिए अपने जीवन को सार्थक बनाना ही सबसे बड़ा पुण्य है। और जब आप भी ऐसा करोगे तो स्वतः ही आप वह ईश्वर के प्रिय भक्तों में शामिल हो जाओगे। तो मित्रों, आप क्या सोच रहे हो? आपको कौन सी डायरी में स्थान लेना है? बड़ी वाली डायरी या छोटी वाली डायरी? छोटी वाली डायरी में स्वयं भगवान अपने हाथों से उन व्यक्ति की नाम लिखता है जो सदा समर्पण भाव से, निस्वार्थ भाव से किस भी, कोई भी फल की आशा रखते हुए सेवा करते हैं। तो चलिए इस कहानी से हम अपने जीवन में कुछ प्रेरणा लें और हमारे जीवन को एकदम सुंदर, जो भगवान को पसंद है, ऐसा जीवन हम बनाएं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।